Hello guys and welcome back to your own channel Deepak Yadav Science Academy. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 30th of November 2020. तो आज है तारीख 30 नवंबर 2020 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे। और गाइस आगे बढ़ने से पहले अगर आपको ये कंप्लीट The Hindu newspaper चाहिए, ये आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav IAS Academy. As you can see आप लोगों को इस तरीके का चैनल मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पर जाके क्लिक करना और नीचे ज्वाइन का ऑप्शन आ रहा होगा, ज्वाइन कर लेना। डोंट वरी, अगर यहाँ पे चैनल नहीं मिलता है आप लोगों को तो इस चैनल का लिंक जो है मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया। तो सिंपल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, उस लिंक को क्लिक करो और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लो फटाफट। यहाँ पे दस हज़ार से भी ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। यहाँ पे आप लोगों को डेली The Hindu newspaper तो मिलता ही मिलता है, साथ में जो न्यूज़पेपर में हमारा Currentaffairs आते हैं उसका बैकग्राउंड पोर्शन आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आज हमारे न्यूज़पेपर में बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमें डिस्कस करनी है, जैसे कि गुपकर डिक्लेरेशन, फार्म बिल्स, तो हम इसको डिस्कस करेंगे, देखेंगे क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं इन सब चीज़ों को लेकर। ओके, तो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, आपको कुछ नहीं करना, अपना एक छोटा सा सपोर्ट दिखाना है by subscribing this channel. Okay, now आगे बढ़ते हैं और मैं आपको पहले आप लोगों से सबसे सॉरी कहना चाहूँगा, आज की Daily Current Affairs वाली Video अभी अपलोड नहीं हो पाई है क्योंकि मॉर्निंग में देखो रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा था, कुछ टेक्निकल इशू आ रहा था, उसकी वजह से वो रिकॉर्डिंग नहीं हो पा रही थी, तो मैं उसे अपलोड नहीं कर पाया हूँ। तो अभी ये जो Video अपलोड हो रही है इसके बाद मैं कुछ देर बाद उसे अपलोड कर दूंगा, ठीक है। दोबारा देखूंगा, अभी यहाँ पर रिकॉर्डिंग होने लगी है तो मैंने सोचा पहले न्यूज़पेपर एनालिसिस अपलोड कर देता हूँ, फिर उसके बाद Daily Current Affairs अपलोड करूँगा। तो फिर थोड़ी देर रुक जाना गाइज यहाँ पर, उसके बाद मैं थोड़ी देर में अपलोड करता हूँ उसे रिकॉर्ड करके। ओके, तो गाइज यहाँ पर देखते हैं अपना न्यूज़पेपर, और न्यूज़पेपर डिस्कस करने से पहले कुछ क्वेश्चंस को लेंगे। सबसे पहले मैप बेस्ड क्वेश्चन आज का जो है आपको लोगों को मैप में जाकर देखना है नाइजीरिया को। ओके, नाइजीरिया news के अंदर है तो नाइजीरिया को जाकर ज़रूर देखना, और इसके जो आसपास की नेबरिंग कंट्रीज़ है वो कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं, उन नेबरिंग कंट्रीज़ का नाम नीचे comment सेक्शन में ज़रूर बताना, जिससे मुझे पता चलेगा हाँ आपने जाकर इसको मैप में देखा है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं, आते हैं पेज नंबर वन के ऊपर। अब पेज नंबर वन पे आप लोग को यहाँ पे ये आर्टिकल दिखेगा, सेम आर्टिकल जो कि हम लोग पिछले तीन दिनों से डिस्कस कर रहे हैं। जो फार्मर्स हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हैं, ठीक है, अब प्रोटेस्ट कर रहे हैं। प्रोटेस्ट कर रहे थे वो लोग पंजाब और हरियाणा में, वो वहाँ से आ चुके हैं दिल्ली पर, दिल्ली के बॉर्डर पे आ चुके हैं, दिल्ली के बॉर्डर पे काफ़ी सारा प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। बहुत कोशिश कर रही है दिल्ली पुलिस रोकने की, टीयर गैसेस छोड़े गए, वाटर कैनल्स छोड़े गए, ये सारी सिचुएशन हम लोगों ने देख ली। ओके, उसके बाद यहाँ पे हम लोगों ने एक आर्टिकल डिस्कस किया था कल ही कि जो फार्मर हैं उन्होंने तय किया है छः महीने तक वो बॉर्डर पर ही रहेंगे, ठीक है, प्रोटेस्ट लगातार करते रहेंगे। अब ये प्रोटेस्ट हो क्यों रहा है? बेसिकली जो हमारी केंद्र सरकार ने फार्म बिल्स को पास किया था और और उस फार्म बिल्स को देखते हुए फार्मर बोल रहे हैं कि उन फार्म बिल्स को वापस लिया जाए, ठीक है, वो फार्म बिल सही नहीं है, हमारे लिए सही नहीं रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहा है। तो अभी यहाँ पर इस आर्टिकल में क्या है, फार्मर ने रिजेक्ट कर दिया सेंटर की कॉल, यानी केंद्र सरकार ने बोला कि भाई जो प्रोटेस्ट कर रहे हो आप जाओ बुरारी पर प्रोटेस्ट करो, बुरारी पे आप एकदम खुली जगह पर जाके आप प्रोटेस्ट करो। ओके, फार्मर ने बोला नहीं, हम यहाँ पर बॉर्डर पर ही प्रोटेस्ट करेंगे और रिजेक्ट कर दिया जो इस सेंटर की कॉल थी, केंद्र सरकार का जो कहना था इसको रिजेक्ट करा और बोल दिया कि जो बुरारी है वो एक ओपन जेल है और जो प्रोटेस्ट चलेगा वो यहीं पे चलेगा और आपको यहीं पर ही सुनना पड़ेगा सारी बातें हम लोगों की। ओके, और ये जो फार्म बिल्स हैं इनको वापस लेना पड़ेगा। नाउ अब यहाँ पर इस आर्टिकल में एक और चीज़ का जिक्र हो गया है इलेक्ट्रिसिटी बिल का। इलेक्ट्रिसिटी बिल के अंदर जो चेंजेस लाए गए हैं, पहले क्या होता था सब्सिडी मिलती थी, बट यहाँ पर अब उसके अंदर भी चेंजेस लाए जा रहे हैं, तो फिर उसके अगेंस्ट भी यहाँ पर बात रख दी गई है फार्मर्स के द्वारा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें थी आप लोगों को देखने, दिख रहा होगा, ये सारी चीज़ें इसके अंदर लिखी गई हैं, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दी हैं अपने ईजीएस्ट वे में एकदम। आप, आपको कुछ नहीं करना, आपको एक क्लैरिटी आ गई होगी। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर ये नज़र आएगा, ठीक है, ये एक छोटा सा ये आर्टिकल नज़र आएगा यहाँ पर, reforms have brought new opportunities PM साहब। हमारे पीएम मोदी जी बोल रहे हैं कि जो ये फार्म बिल्स के रिफॉर्म्स करेगा भैया, ये नई नई अपॉर्चुनिटीज लाएंगे लाएंगे लाएंगे, लेकिन ये नई अपॉर्चुनिटीज क्या क्या होंगी ये सब चीज़ें नहीं पता चल रही हैं। ठीक है, इसी का बिल्कुल अभी रुक जाओ, ये जो बिल्कुल सेम आर्टिकल है ना, इसका एक बेहतरीन आर्टिकल की जिसको आपको एक कॉन्टेक्स्ट पता चलेगा कि क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं, ठीक है, क्यों फार्मर इतना प्रोटेस्ट कर रहा है। तो ये हमारा एक एडिटोरियल भी आया है, हम उस पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, इस आर्टिकल को हम लोग क्या करेंगे, उस पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर मोदी साहब मोदी साहब क्या बोल रहे हैं कि जो ये फार्म बिल है ये नई अपॉर्चुनिटी लेकर आएगा फार्मर्स के लिए, लेकिन यहाँ पे कमी क्या है ये हम एडिटोरियल के ऊपर डिस्कस करेंगे। वहाँ पर एक आर्टिकल आया है बहुत अच्छा। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ये वाला आर्टिकल आप लोग को दिखेगा। देखो अभी हम लोगों ने क्या करा, यूपी सरकार ने, ठीक है, यूपी ने, उत्तर प्रदेश ने करा, एक लॉ लेकर आया। ठीक है, आपको पता होगा एक लॉ था जिसका नाम है prohibition of unlawful conversion of religions, religion ordinance, यानी कि कोई भी किसी को फोर्सफुली अपने एक रिलीजन से दूसरे पर्टिकुलर रिलीजन में कन्वर्ट नहीं कर सकता। याद रखना मैं क्या बोल रहा हूँ, फोर्सफुली। ओके, नाउ तो यहाँ पर पहला केस देखा, देखा ही, आ, पहला केस हम लोग को देखने को मिल चुका है। अभी हुए कितने दिन है, लॉ जिस दिन बना उसके अगले दिन ही पहला केस देखने को मिल चुका है। ये देखो यूपी की हालत। ओके, तो चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे आते हैं पेज नंबर टू के ऊपर। अगेन ये यहाँ पे सारे ही जो आप लोग को आर्टिकल दिखेंगे वो फार्मर रिलेटेड आर्टिकल दिखेंगे, क्योंकि ये बहुत बढ़ चुकी है बात, बहुत आगे निकल चुकी है। फार्मर कंटिन्यू कर रहे हैं protest, Tikri border, Singhu border, Ghazipur borders, ठीक है, आप देख सकते हो पुलिस कैसे परेशान है, दिल्ली पुलिस लगी पड़ी है पूरी तरह से रोक रोकने में। तो यहाँ पर बहुत बुरी अभी सिचुएशन होती जा रही है। देखेंगे आने वाले टाइम में किस किस तरीके से इन चीज़ों को टैकल आउट करा जाता है, कैसे यहाँ पे स्टेप उठाया जाता है हम लोगों के द्वारा। ओके, नाउ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा दिल्ली में जो कोविड नाइन्टीन के केसेस हैं वो अब यहाँ पर गिरने लगे हैं, काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन पोल्यूशन अभी बहुत ज़्यादा है। ओके, ना उसके बाद पेज नंबर फोर पे भी आर्टिकल्स जो हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट तो है नहीं, इनको डिस्कस नहीं करेंगे। एजुकेशन प्लस आता है मंडे को, इसको भी आप स्किप करो। एडिटोरियल्स को अभी हम लोग वापस आके डिस्कस करेंगे, पहले प्रीलिम्स रिलेटेड न्यूज़ डिस्कस कर लें, फिर एडिटोरियल्स को डिस्कस करेंगे। नाउ आते हैं पेज नंबर एट के ऊपर। पेज नंबर एट पे अगेन यही वाला आर्टिकल आप लोगों को पेज नंबर वन पे नजर आएगा, जो मैंने अभी डिस्कस किया है कि जो फार्मर है उन्होंने रिजेक्ट कर दिया कि जो सेंटर की कॉल थी कि बुरारी पर जाकर प्रोटेस्ट करो, यहाँ मत करो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अभी रिजेक्ट कर दी गई हैं, तो वही सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, ये मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। ओके, आगे बढ़ते हैं और आते हैं पेज नंबर नाइन के ऊपर। पेज नंबर नाइन पे यहाँ पर एक आर्टिकल नजर आएगा, इन कोलंबो अजित डोभाल, ठीक है। आप, आपको पता है कौन है अजित डोभाल? इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, एनएसए हैं। तो अजित डोभाल जाकर मिलकर आए हैं किन से? संपंथन से। संपंथन कौन है? श्रीलंका के तमिल लीडर आर संपंथन। देखो अभी यहाँ पे एक मीटिंग भी हुई थी, आपको याद होगा, मैंने कल डिस्कस किया है। एक मीटिंग हुई है जिसमें श्रीलंका भी था, इंडिया, अ, इंडिया भी था। तो इन्होंने अपने बायलेटरल कोऑपरेशन के बीच, अ, ट्राइलेटरल कोऑपरेशन को देखते हुए यहाँ पर बात करी है और कैसे कैसे डेवलपमेंट्स करे जा सकते हैं दोनों के बीच में, ये सारी चीज़ें डिस्कस करी थी मैंने कल ऑलरेडी इस आर्टिकल को डिस्कस कर लिया है। लेकिन यहाँ पर इस आर्टिकल में ये बोला जा रहा है कि जब वो मीटिंग में गए थे तो उन्होंने वहाँ पर किसी और पर्सनैलिटी से भी मिलकर आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर आप लोगों को ये वाला नजर आएगा। देखो इस आर्टिकल में बेसिकली बात हो रही है जम्मू कश्मीर को लेकर। Centre murdering democracy in Jammu और कश्मीर। अ, महबूबा मुफ्ती बोल रही हैं कि जो, अ, हमारी, अ, इंडिया की केंद्र सरकार है, सेंटर है, वो क्या कर रही है, जम्मू कश्मीर के अंदर जो डेमोक्रेसी है उसका गला घोट रही है, डेमोक्रेसी यहाँ पे ख़राब कर रही है। और आपको पता होगा इन लोगों ने मिलकर एक गुपकर अलायंस भी बना रखा है, ठीक है। तो गुपकर अलायंस बना रखा है, तो गुपकर अलायंस क्यों क्या काम करता है मैं अभी आपको बताऊंगा। उससे पहले ये देखने को मिलेगा आप लोगों को कि जो इन इनके द्वारा ये तो बोला गया कि डेमोक्रेसी का गला घोटा जा रहा है भारत, अ, केंद्र सरकार के द्वारा, लेकिन साथ ही साथ ये बोला जा रहा है कि जो, अ, इलेक्शंस वगैरह कंडक्ट कराए जा रहे हैं इससे भी यहाँ पर बहुत बुरा नुकसान पहुंचेगा जम्मू और कश्मीर को, ठीक है। जो गुपकर अलायंस के लोग हैं, जो गुपकर के कैंडिडेट्स हैं, उन सबको घर में बंद कर दिया गया। ये सारी चीज़ें यहाँ पर इनके द्वारा बोली गई हैं। Now important बन जाता है क्योंकि काफ़ी सारा न्यूज़ में है ये गुपकर। ये गुपकर अलायंस क्या है चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ, ये आप लोगों को पता होगा, मैंने आपसे क्वेश्चन भी पूछा है। तो सारी चीज़ें इंटर रिलेटेड आती हैं। अगर आप लोगों ने न्यूज़पेपर एक डेढ़ महीने अच्छी तरीके से स्टार्ट कर दिया है पढ़ना, अच्छी तरीके से आप लोग समझने लगे हो, तो काफ़ी सारी चीज़ें इंटरलिंक्ड आती हैं, ठीक है। कि काफ़ी एक, एक दिन जो पढ़ा है आपने काफ़ी बार रिपीट हो जाती है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो रिपीटेड होती है, तो आप घबराया ना करो कि बहुत सारे मैसेजेस आते हैं सर मैं न्यूज़पेपर नहीं पढ़ पाता, सबसे ज़्यादा मुझे दिक्कत न्यूज़पेपर में होती है। तो ऐसा नहीं है भाई, एक डेढ़ महीना लग के पढ़ के देखो तो अपने आप ही हैबिट्स ही बन जाएगी, ठीक है, 21 डेज पढ़ के देखो, अपने आप हैबिट्स ही बन जाएगी, मन करेगा कि भाई पूरा दिन निकलेगा ही नहीं न्यूज़पेपर पढ़े बिना। ओके, तो ऐसी हैबिट्स ही बना लो। पहले हम लोग को भी, हम पहले हम, मुझे भी ऐसा ही लगता था कि यार क्या न्यूज़पेपर बार बार पढ़ना, लेकिन फिर उसके बाद जो हैबिट्स ही बनी है ना, तो एक भी दिन ऐसा नहीं जाता कि हाँ न्यूज़पेपर ना पढ़ा जाए। ठीक है, अगर ना पढ़ो तो फिर वो दिन निकलते ही नहीं, पढ़ना पड़ता ही है। ओके, तो आप लोग भी ऐसी हैबिट्स ही बन जाती है, तो ट्राई करा करो, रीड करते रहोगे तो ऑब्वियस सी बात है चीज़ें आपको समझते आने लगेंगी। ओके, बहुत से लोग कहते हैं कि हमें समझ में नहीं आता इस वजह से छोड़ देते हैं, पहले पेज से ही छोड़ देते हैं, तो ऐसा नहीं है। देखो पहले दिन पे किसी को समझ में नहीं वाला, आने वाला, जिसको The Hindu newspaper के बारे में कुछ नहीं पता है कि है क्या न्यूज़पेपर, यूपीएससी की स्टार्ट कर रहा है वो, और पहले दिन पे अगर वो न्यूज़पेपर उठा रहा है आज के दिन पे, तो क्या समझ में आएगा उसे? कुछ नहीं समझ में आएगा। ठीक है, तो ऐसे ही सोच के आप स्टेप बढ़ाओ धीरे धीरे आगे, और पहले आप बेसिक तो पढ़ते, बेसिक तो पढ़ते जाओ धीरे धीरे। पहले स्टार्टिंग अगर कर रहे हो तो एक दो एडिटोरियल पढ़ने की कोशिश करो कि हाँ मुझे क्या क्या इसमें से समझ में आ रहा है, क्या क्या सिचुएशन चल रही है। ठीक है, तो उसके हिसाब से धीरे धीरे आप लोग आगे बढ़ सकोगे। ओके, नाउ चलो टॉपिक से भटक गए, लेकिन <laughs> काम की बात थी वो। चलो बात करते हैं गुपकर के बारे में, है ना। यहाँ पर ही गुपकर है क्या, तो देखो सबसे बड़ी बात मैं आपको बताता हूँ, जो ये गुपकर अलायंस में जो कैंडिडेट हैं ये काम क्या करते हैं कि जो आर्टिकल 370 हम लोगों ने एब्रोगेट किया है ना, आर्टिकल 370 हम लोगों ने एब्रोगेट किया जम्मू कश्मीर का, तो फिर क्या हुआ, उसके अगेंस्ट है ये जो गुपकर वाले कैंडिडेट्स हैं उसके अगेंस्ट हैं, बोल रहे हैं कि भाई ये जो आपने करा है ये गलत करा है जम्मू और कश्मीर में, इसको वापस लो। ठीक है, एक, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगा कि कौन-कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो कि मिलकर काम कर रही हैं गुपकर अलायंस में। छह पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जैसे कि National Conference, People Democratic Party, Indian National Congress, Jammu and Kashmir People Conferences, उसके बाद Communist Party of India and Awami National Conference. तो ये छह की छह पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो कि आपस में मिलकर इन्होंने गुपकर गठबंधन बना लिया है और साथ में मिलकर आर्टिकल 370 का जो एब्रोगेशन है उसका विरोध कर रहे हैं। ओके, नाउ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा सारी चीज़ें यही बताई गई हैं। सबसे पहले यही बोला गया गुपकर के द्वारा, ये बोला गया इनके जो की पॉइंटर्स हैं, यानी पहले इनकी बातें क्या हैं, सबसे पहले इनके द्वारा यही बोला गया कि जो ये आर्टिकल 370 को एब्रो एब्रोगेट करा गया है जम्मू कश्मीर में वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है। ओके, उसके बाद फिर अगेन वही चीज़, वही वही चीज़, वही चीज़ आप लोग स्किप कर सकते हो कि आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करने के अगेंस्ट यहाँ पे ये हैं, चाहते हैं कि इसको वापस रिस्टोर करा जाए। ओके, तो आप इसे स्किप करो, पता चल गया फिलहाल आपको यहाँ पे गुपकर अलायंस है क्या। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 10 के ऊपर आते हैं। पेज नंबर 10 पे यहाँ पे आप लोगों को एक आर्टिकल दिखेगा और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आ, शायद कल या परसों डिस्कस किया था कि एक विमेन है, सॉरी एक विमेन है या मैंने, मुझे याद नहीं आ रहा, तो चालीस ईयर फोर्ट चालीस साल का एक पर्सन था जिन्होंने यहाँ पे क्या करा, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के ऊपर आप कह सकते हो आरोप आरोप लगा दिया, एलिगेशंस लगा दिए कि भाई जो वैक्सीन ली थी मैंने उससे मेरे शरीर में बुरे इफेक्ट पड़ चुके हैं, उससे मेरे शरीर में एडवर्स रिएक्शंस देखने को मिल चुके हैं। ठीक है, तो उन्होंने यहाँ पर उनके ऊपर एलिगेशंस लगा दिए। लेकिन सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया क्या बोल रहा है कि जो ये सारे एलिगेशन है मैलिशियस है, सारे एलिगेशंस यहाँ पर ये गलत भी हैं और ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो ये वॉलंटियर के ऊपर टेस्ट करा गया ये वैक्सीन वगैरह जो ये वॉलंटियर के ऊपर टेस्ट करी गई थी, तो ये उनके खुद के अपनी खुद की ये बॉडी प्रॉब्लम है, ये वैक्सीन की कोई गलती नहीं है। तो फिर यहाँ पर ये सारी चीज़ें मैलिशियस लगाई जा रही हैं और ये गलत है। तो इसके लिए सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया लड़ेगा भी और बोला है कि एब्सोल्युटली यहाँ पे लड़ने वाला है आगे तक और देगा कि हाँ भाई हम गलत नहीं है। ओके, नाउ यहाँ पर देखो सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा news के अंदर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया भी बहुत ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिलता है। चलो आज हम देखते हैं सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को, ये है क्या और काफ़ी अच्छा आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखो आप कह सकते हो कि जो एस I I है ये एक मैन्युफैक्चरर है इम्यूनोबायोलॉजिकल ड्रग्स का, यानी कि जो वैक्सीन्स वगैरह होती हैं इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा कौन बनाता है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। और इस एस I आई को फाउंड किसने करा था, साइप्रस पूनावल्ला ने इसको फाउंड करा था 1966 में। एस I I world की लार्जेस्ट वैक्सीन मेकर है, याद रखना important point. Serum Institute of India पूरे दुनिया की सबसे बड़ी वैक्सीन मेकर है जो कि हर साल 1.3 बिलियन डोजेस वैक्सीन बनाती है, प्रोड्यूस करती है और बेचती है। तो आप समझ सकते हो कितना बड़ा यहाँ पर इसका रोल हो जाता है और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कितनी बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। नाउ सबसे बड़ी बात, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, पुणे महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर है। फाउंडर हमने डिस्कस कर लिया, साइप्रस एस पूनावल्ला है। कौन से एरिया को सर्व करती है, पूरे वर्ल्ड वाइड में ये वैक्सीन को सर्व करती है। ओके, तो इसके कुछ रेवेन्यूज़ वगैरह है वो आपके काम का नहीं है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और क्या है हमारे लिए डिस्कस करने को। नाउ यहाँ पर ये वाला आर्टिकल भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं हाईलाइट नहीं कर पाया हूँ, जिसकी वजह से मैंने थंबनेल लगाया, इसको ही मैं हाईलाइट नहीं कर पाया। चलो यहाँ पे देखते हैं हम लोग, चाइना जो है डैम बना रहा है ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर, तो यहाँ पे एक कंट्रोवर्सी बन सकती है। ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर चाइना अपने डैम्स बना रहा है, अभी तक बनाते हुए भी आया है, तो अब और भी डैम्स बनाने की बात करी जा रही है। तो उसी के रिगार्डिंग ये बात है कि चाइना अपना स्टेप जो है डैम के ऊपर उठाने लगा है अब ब्रह्मपुत्रा रिवर पर। ओके, तो बेसिकली ये डैम बन कहाँ पर आया आपको देखने को मिलेगा। चाइनीज़ की ये हाइड्रो पावर कंपनी है, ये कंस्ट्रक्ट कर रही है पहले डाउन स्ट्रीम डैम को, कहाँ पर, ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर। और आप कह सकते हो यारलुंग जैंगबो, यहाँ पे जो तिब्बत के अंदर यांगलू जैंगबो के नाम से जानी जाती है, लेकिन ये ब्रह्मपुत्रा रिवर पर ये डैम बनाया जा रहा है। ओके, नाउ देखो ब्रह्मपुत्र रिवर बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले बहुत क्वेश्चन पूछे गए, यूपीएससी ने भी बहुत क्वेश्चन पूछे हैं, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है। तो ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में ज़रूर पढ़ना, ठीक है, कहाँ से कहाँ तक है और कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं जो कि मेन चीज़ है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें ज़रूर पढ़ना ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में, वरना मैं आपको आगे पढ़ा दूंगा। ओके ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर ये वाला नजर आएगा। ये इस आर्टिकल को हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ पर हमारे लिए इकलौती चीज़ है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जिसको हम लोग डिस्कस करते हैं। मैं आपको बता दूं जो ये नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, इसका काम है टेररिज्म से लड़ना, टेररिज्म के खिलाफ काम करना, ठीक है। आपको पता है कि इस, इस एजेंसी को हमने कब बनाया था, जब मुंबई के अंदर टेरर अटैक हम लोगों को देखने को मिला था, उसके बाद हम लोगों ने इस, आप कह सकते हो एजेंसी को बनाया ताकि जो टेररिस्ट हैं उनसे हम टैकल आउट कर सकें। और एनआईए अपनी एक मोस्ट वांटेड लिस्ट बना के चलता है कि जो भी यहाँ पे टेररिस्ट को पकड़ता है वो इस लिस्ट के अंदर डाल देता है। तो आपको जानने को मिला होगा एनआईए के बारे में, तो याद रखना एनआईए है क्या बेसिकली। ओके ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इंटरेस्टिंग वन, यहाँ पे क्या है, life time risk of diabetes in metros alarming. एक स्टडी करी गई और उस स्टडी में बताया गया कि जो डायबिटीज का लाइफ टाइम रिस्क है वो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में बहुत ज़्यादा है। अगर हम बात करें दिल्ली मुंबई जैसी वाली सिटीज़ में बहुत ज़्यादा है, यानी कि आप कह सकते हो 20 साल की एज से ही विमेन है 20 साल की, तो उनके अंदर ये डायबिटीज़ डेवलप हो जाता है। 55%, देखो 20 साल के लोगों की बात हो रही है, 20 साल का जो हमारा यूथ है इसमें से 55% जो मैन है, ठीक है, और 65%, 65% जो विमेन है, ये 20 साल से ही इस डायबिटीज़ को डेवलप कर लेते हैं। आपके बॉडी में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है, ठीक है। तो आप जानते भी हो कि ये कितनी खतरनाक बीमारी है, ठीक है। तो फिर यहाँ पर ये डायबिटीज़ 20 साल से ही होते हुए आ रहा है, इसमें देखने को मिल रहा है, और इंडिया में खासकर सबसे ज़्यादा देखा जाता है। अगर हम बात करें कि आज के टाइम पर 77 मिलियन लोगों को, 77 मिलियन एडल्ट्स को यहाँ पे डायबिटीज़ है। अगर ये भी बात करी जा रही है कि 2045 तक ये 134 मिलियन हो जाते हैं। अरे बाप रे, इतना बड़ा नंबर कि यहाँ पर लोगों को आप देख सकते हो क्या हालत है। ओके, तो बेसिकली यहाँ पे डायबिटीज़ के बारे में तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके बाद बस यहाँ पे यही चीज़ थी इंपॉर्टेंट जो कि आप लोगों को जाननी थी कि जो life time risk of diabetes है मेट्रोज, आप कह सकते हो कि इन मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में वो बहुत हाई पहुँच चुका है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। उसके बाद वो ये सारे एडवर्टीजमेंट हैं, इन सबको आप स्किप कर सकते हो। पेज नंबर 13 के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड पेज, यानी कि दुनियादारी में क्या चल रहा है आप लोगों को देखने को मिलेगा। सबसे पहले भैया अफगान था, 31 अफगान सोल्जर्स को मार दिया गया, एक अटैक कर दिया गया अफगान पर, ठीक है। तो अफगान पर यहाँ पे अटैक कर दिया। अभी ये क्लेम वगैरह नहीं हुआ कि कहाँ से अटैक हुआ है। तो in separate attack suicide bomber target the convoy of provincial chief killing 3। यहाँ पर बहुत सारे लोगों की जान गई है, 31 अफगान सोल्जर्स भी यहाँ पे मारे गए हैं, आ, उनके बेस में ही यहाँ पे बॉम्बिंग्स वगैरह कर दी गई हैं। ओके, नाउ उसके बाद बराबर में यहाँ पे एक आर्टिकल नज़र आएगा। चाइना के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो नेपाल के टॉप लीडरशिप से, यहाँ पे नेपाल और चाइना के टॉप लीडरशिप के बीच में मीटिंग हुई है और आपस में इन्होंने डिस्कस किया है कि भाई ये लोग बायलेटरल रिलेशनशिप्स को अपने इम्प्रूव करेंगे और इन रिलेशनशिप्स को आगे लेकर चलेंगे। काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे चाइना और नेपाल के बीच में होने वाली हैं। स्टूडेंट एक्सचेंजेस प्रोग्राम होंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगी। चाइना जो है डिफेंस असिस्टेंस प्रोवाइड करवाएगा नेपाल को। उसके साथ साथ जो कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन असिस्टेंस भी प्रोवाइड करवाएगा चाइना नेपाल को। ये सारी बातें हुई हैं इन दोनों के आपस में इस बायलेटरल मीटिंग के दौरान। ओके, तो यहाँ पे नेपाल आर्मी को क्या करेगा, जो चाइना है वो कोविड नाइन्टीन का असिस्टेंस देगा और यहाँ पे कोशिश करेगा अपने रिलेशंस को इम्प्रूव करने के लिए नेपाल के साथ। ओके, ना उसके बाद यहाँ पर एक और आर्टिकल नज़र आएगा ईरान के बारे में। आपको पता है ईरान के टॉप न्यूक्लियर साइंटिस्ट को मार दिया गया है, ठीक है, तो उन्हीं के बारे में बार बार ये आर्टिकल आ रहा है। तो इनका नाम क्या था, फाखरी ज़ादे था, ठीक है। तो अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि ईरान जो है एक रिस्पॉन्स देगा, ठीक है, जो कि यहाँ पे ईरानियन टॉप साइंटिस्ट को मारा गया है उसका एक रिस्पॉन्स ज़रूर देगा। देखेंगे आगे क्या हो सकता है, क्या करने वाला है ईरान। ओके, तो ये सारी चीज़ें थी। नाउ आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अपने आगे नहीं पीछे चलते हैं एडिटोरियल के ऊपर और देखेंगे एडिटोरियल कौन कौन से हमें डिस्कस करना है। बेसिकली जो तीन एडिटोरियल हैं वो हमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डिस्कस करना है। यहाँ पे आप पेज नंबर सिक्स पे देखोगे वैक्सीन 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 वैक्सीन, छोड़ो भाई, बहुत वैक्सीन पढ़ ली, बहुत दिन से वैक्सीन पढ़ रहे हैं, इसे छोड़ो। यहाँ पर देखो ये वाला आर्टिकल, यहाँ पर बात हो रही है farmers need more than verbal assurance to continue of MSP guarantee procurement. अभी यहाँ पर देखने को मिलेगा कि जो फार्मर्स हैं वो कितना प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मैंने आपको बता दिया। वहाँ कहाँ तक आ चुके हैं, दिल्ली तक आ चुके हैं, दिल्ली बॉर्डर्स पर प्रोटेस्ट हो रहा है। और बोला गया है यहाँ पर कि आ, मोदी जी के द्वारा सैटरडे संडे को बोला गया जो फार्मर्स हैं उन्हें बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे इस फार्म बिल से, घबराए ना। तो यहाँ पर सबसे बड़ी पहली बात तो मिस्टेक ये बोली जा रही है कि भाई देखो, आ, सबसे पहली बात फार्मर का क्या मुद्दा है। फार्मर ये बोल रहा है कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, एमएसपी है, उसको ना हटाया जाए, ठीक है। अब यहाँ पर एमएसपी होती क्या है, देखो एमएसपी यानी कि आ, एक मतलब फार्मर जो किसान है कोई भी अपनी फसल उगा रहा है उसके ऊपर एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस तो दिया ही जाता है उसे, ठीक है। तो फिर उसे इतना घाटा नहीं होता उसकी वजह से, यानी सरकार जो है उसे एक आप कह सकते हो एश्योरेंस इंश्योर करती है, एक आप कह सकते हो गारंटी दे देती है, ठीक है, गारंटी दे देती है कि हम तुम्हारा प्रोडक्ट इतने रुपए में तो लेंगे ही लेंगे। तो ये एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस उसे फार्मर को मिल जाता है, तो उसको हटाने की बात करी गई थी। साथ ही साथ जो मंडी का सिस्टम है वो यहाँ पे ख़त्म हो रहा था, लेकिन ये सारी चीज़ें को लेकर प्रोटेस्ट कर रहा था फार्मर। लेकिन यहाँ पर हमारे पीएम साहब आकर बोले कि चीज़ें जो है सुधरेंगी और चीज़ों के नई नई अपॉर्चुनिटीज़ निकल कर आएंगी, लेकिन यहाँ पर प्रोटेस्ट रुक नहीं रहा है। फार्मर्स कह रहे हैं सबसे बड़ी बात कि भाई तुमने करा तो करा ये सारी चीज़ें, लेकिन सबसे बड़ी गलती तुमने कंसल्ट क्यों नहीं करा। कंसल्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट था ये जो सारी चीज़ें हैं उसे इम्प्लीमेंट करने से पहले। अगर तुमने इंप्लीमेंट करा है, यानी कि फार्म बिल्स को इंप्लीमेंट करा है, तो उससे पहले बड़े-बड़े फार्म लीडर से कंसल्ट करना चाहिए था, फार्म लीडर्स के साथ कंसल्टेशन करना चाहिए था, क्या इंपैक्ट पड़ेगा, क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो उसकी वजह से यहाँ पर चीज़ें और आपस में रिजॉल्व होकर आती है। तुमने एकदम से फार्म बिल्स को पास कर दिया, जल्दबाजी में फार्म बिल्स पास हो चुका है, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि कंसल्ट करना चाहिए था, कंसल्टेशन होना चाहिए था। ओके, तो उसी को लेकर यहाँ पे इस आर्टिकल में बोला गया है। और आगे बढ़ते हैं उसके बाद नेक्स्ट जो है हिस्टोरिक रिसेशन के बारे में आप लोगों को देखने को मिलेगा कि भाई ये आर्टिकल हम डिस्कस कर चुके हैं। इंडिया की जीडीपी की हालत क्वार्टर वन में जो है वो भी माइनस में थी, क्वार्टर टू में भी बहुत बुरी हालत थी, तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा। अभी जो क्वार्टर टू में 7.5% से जीडीपी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा चल रही है, और जो है काफ़ी बुरी सिचुएशन है, माइनस में चल रही है हमारी जीडीपी। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊं कि ये जीडीपी होती क्या है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या होता है। ग्रॉस मतलब टोटल डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि कंट्री के अंदर, डोमेस्टिक बाउंड्री के अंदर, यानी कि इंडिया के अंदर जितना भी प्रोडक्ट यहाँ पे टोटल प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू को काउंट करके यहाँ पे जीडीपी निकाली जाती है। तो फिर उसी को देखते हुए बोला जा रहा है कि बहुत ज़्यादा डाउन है और इकोनॉमी रिसेशंस भी है, बहुत सारे हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है, बहुत सारे सेक्टर्स डाउन पहुंच चुके हैं, आप लोगों को मालूम होगा, मैंने डिस्कस किया है। बहुत सारे सेक्टर्स जो है वो उसके अंदर गिरावट देखी गई है। हालांकि एक दो सेक्टर हैं जिनके अंदर ग्रोथ देखी गई है, जैसे कि एग्रीकल्चर हो गया, फर्टिलाइजर वाला सेक्टर हो गया, इन सब के अंदर ग्रोथ देखने को मिली है। अदरवाइज जो बाकी हमारे सेक्टर्स बचे कुछ आठ कोर सेक्टर के अंदर में हैं, उन सब के अंदर जो है गिरावट देखने को मिल चुकी है हम लोग को। ओके, तो यहाँ पर देखेंगे आने वाले टाइम में किस तरीके से हम इस सिचुएशन से गुजरते हैं। हालांकि काफ़ी हद तक जो आर्टिकल्स आते हैं उनमें प्रेडिक्ट यही करा जाता है कि आने वाले टाइम पर क्या होगा कि जीडीपी इंडिया की वो सुधरती हुई नजर आने वाली है। ओके, उसके बाद पेज नंबर सेवन पे आज का हमारा लास्ट एडिटोरियल ये है, Paris agreement is no panacea. अब यहाँ पर पेरिस एग्रीमेंट को लेकर बात करी जा रही है। देखो मैं आपको इस आर्टिकल में बहुत सारी बकवास भी लिखी है, मैं आपको यहाँ पे निचोड़ के बताता हूँ ये है क्या इसमें। देखो पेरिस एग्रीमेंट है जो साइन हुआ था। अब यहाँ पर बेसिकली जो यूएस यूएस है उसने पुल आउट कर लिया था, अमेरिका बाहर निकल गया इस एग्रीमेंट से। इस एग्रीमेंट में यह था कि जो कंट्री साइन कर रही है इस एग्रीमेंट को वो पोल्यूशन नहीं करेंगी या पोल्यूशन बहुत कम करेंगी। ओके, तो फिर अब यहाँ पर जो अमेरिका यहाँ से बाहर निकल गया, क्योंकि अमेरिका तो पोल्यूशन होता है, अमेरिका से भी बहुत सारा कार्बन एमिशन निकलता है, बहुत सारा पोल्यूशन देखने को मिलता है। ओके, तो फिर अभी यहाँ पे जो बाइडन आने वाले हैं 2021 में, जो बाइडन बैठ जाएंगे, तो फिर जो बाइडन देखेंगे, जो बाइडन का इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा है इस चीज़ को लेकर, एनवायरनमेंट को लेकर, तो हो सकता है वो वापस इसको ज्वाइन कर लें। लेकिन बेसिकली यहाँ पे पेरिस एग्रीमेंट के बारे में बात करी जा रही है कि भाई ये काम का, आप कह सकते हो काम अपनी तरीके से नहीं कर पा रहा। कॉमन बट डिफरेंशिएट रिस्पॉन्सिबिलिटीज, यानी कि कॉमन प्रॉब्लम तो है पोल्यूशन, लेकिन यहाँ पे सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज अलग अलग है। आपको ये देखने को मिलेगा कि आज के टाइम पर कितना सारा पॉल्यूशन देखने को मिल रहा है। China number one pollution, USA खूब पॉल्यूशन, इंडिया से भी बहुत सारा पॉल्यूशन होता है, ठीक है। तो फिर अगर हम लोग पेरिस एग्रीमेंट के बारे में बात करें तो ये क्या करता है, ये कह रहा है, इस एग्रीमेंट के अंदर बात हो रही है कि भाई आप इतने परसेंट तक पॉल्यूशन कम कर लो, इतने परसेंट तक, ध्यान से सुनना, इतने परसेंट तक पॉल्यूशन कम कर लो। ये यहाँ पर एक कोई सारा का सारा टेम्पररी काम कर रहा है, कंपलसरी कुछ काम ही नहीं कर रहा, ठीक है। अगर यहाँ पर ये कंपलसरी स्टेप उठाता है कि भाई यहाँ पर ये होना ही नहीं है ना, तो ये होगा तुम्हारे लिए, ठीक है, ये है तुम्हारे लिए सज़ा अगर ये हो गया तो। अगर इस तरीके से कंपलसरी स्टेप उठाया जाता तो आज के टाइम पे तेजी से ये चीज़ें डिक्रीज हो रही होती, लेकिन यहाँ पर ये बोला जा रहा है टेम्पररी काम करा जा रहा है पेरिस एग्रीमेंट के द्वारा, बोला जा रहा है कि भाई इतने परसेंट तक कम कर लो आप तो सही रहेगा। तो यहाँ पर ये गलत है। फिर कोई कंट्री यहाँ पे ध्यान नहीं दे रही, फिर कंट्री अपना जो पॉल्यूशन है वो वैसा ही होता जा रहा है जैसा यहाँ पे हो रहा था, ओके, इंक्रीज ही हो रहा है, ओके। तो यहाँ पर उसी के बारे में बात करी जा रही है, पेरिस एग्रीमेंट को यहाँ पे काम करना पड़ेगा और साथ ही साथ देखेंगे हम लोग अभी जो बाइडन आएंगे तो फिर इसमें यहाँ पे यूएसए जुड़ता है या नहीं जुड़ता है। तो गाइज यहाँ पे इसी के साथ हुआ आज का हमारा हिंदू न्यूज़पेपर एनालिसिस पूरी तरह से समाप्त। I hope आप लोगों को मज़ा आया होगा। मज़ा आया होगा तो Video को लाइक जरूर करना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Daily Current Affairs की Video थोड़ी देर में अपलोड हो रही है, तो stay tune guys, have a nice day.